हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं अमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल 1DayExampur में। बात करेंगे GK और GS के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में जो आपकी परीक्षा में काफ़ी हेल्प करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली विंबलडन चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था अठारह में, अठारह सौ छियानवे में, अठारह सौ चौरासी में या फिर अठारह सौ सतहत्तर में। प्रश्न संख्या एक का सही जवाब डी, अठारह सौ सतहत्तर को, 9 जुलाई अठारह सौ सतहत्तर को पहली बार हुए थे विंबलडन चैंपियनशिप। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अक्रिय गैस है जो आमतौर पर प्रकाश बल्बों में पाया जाता है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, रेडॉन या फिर आर्गन। प्रश्न संख्या दो का सही जवाब डी, आर्गन। अक्रिय गैस जैसे हीलियम हो गई, नियान हो गई, हीलियम हो गई, ठीक है, नियान हो गई, आर्गन हो गई, क्रिप्टॉन हो गई, जीनॉन हो गई, रेडॉन हो गई, ठीक है, ये सब निष्क्रिय गैसें हैं और इनको आवर्त सारणी में अट्ठारहवें समूह में स्थित हैं, ठीक है, अट्ठारहवें ग्रुप में। और इसमें हम अगर ऑक्सीजन की बात कर लेते हैं थोड़ा सा, तो ये श्वसन के काम आती है और जलाने के भी काम आती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन को किसको मतलब 1913 में नोबेल पुरस्कार और 1915 में नाइटहुड से सम्मानित किया गया था? महात्मा गांधी को, रविंद्रनाथ टैगोर को, सरोजिनी नायडू को या फिर मदर टेरेसा को। प्रश्न संख्या तीन का सही जवाब बी, रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, इनको 1915 में नाइटहुड से सम्मानित किया गया था और 1919 में इनकी इन्होंने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी। ठीक है, 1919 में। महात्मा गांधी के बारे में अगर हम बात करें तो ये केसरे हिंद को केसरे हिंद की इनको उपाधि मिली थी लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा असहयोग आंदोलन के समय पर। ठीक है, 1915 में मिली थी। ठीक है, अगला question, FIFA federation international de football association विश्व का पहला मेजबान देश कौन है? तो इसकी जो मेजबानी पहला देश किया था 1904 में उरुग्वे, 1904 में। ठीक है, ब्राजील की बात करें तो यह फीफा विश्व कप सबसे अधिक बार इसने जीता है ब्राजील ने। ठीक है, और इसकी शुरुआत 1904 से हुई थी। ठीक है, 1904 से, और इसका मुख्यालय फीफा का ज्यूरिख ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, फीफा का मुख्यालय। और इसके अध्यक्ष के बारे में बात करें तो इसके अध्यक्ष जो हैं ज्ञानी इन्फेंटिनो, इन्फेंटिनो, ठीक है, इसके अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है? The guide, the jungle, Swami and friends या फिर मालगुडी डेज। तो प्रश्न संख्या पाँच का सही जवाब बी। ये जो द जंगल बुक है तो ये आर के नारायण द्वारा नहीं लिखी गई है द जंगल बुक, ठीक है। इसको लिखा है रुडियार्ड किपलिंग ने, रुडियार्ड किपलिंग ने, रुडियार्ड किपलिंग ने, ठीक है, द जंगल बुक को। इस बुक में मोगली का किरदार निभाया जाता है, ठीक है। और ये जो बाकी तीनों बुक हैं, ये तीनों बुक तो इनको आर के नारायण जी ने लिखा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भारत में रेपो रेट दर और रिवर्स रेपो दर को कौन निर्धारित करता है? तो इन दर को आरबीआई निर्धारित करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अराकू घाटी का पर्यटन स्थल है मदुरई में, मदुरई में, कोची में, विशाखापट्टनम में या फिर मंगलौर में। प्रश्न संख्या छः, प्रश्न संख्या सात का सही जवाब होगा विशाखापट्टनम, ठीक है। ये जो अराकू घाटी है विशाखापट्टनम में है। अगर हम मदुरई की बात करें तो यहाँ पर मीनाक्षी मंदिर है जो काफ़ी हमारे देश का प्रसिद्ध मंदिर है, मीनाक्षी मंदिर, मीनाक्षी सुंदरेश्वर इसको मंदिर कहा जाता है, ठीक है। और जो कोची की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कोची फोर्ट जो है, कोची फोर्ट एक है पर्यटन स्थल, तो मेघमलाई में स्थित है, मेघमलाई में कोची फोर्ट पर्यटन स्थल मेघमलाई में स्थित है, ठीक है। और मेघमलाई में चिराई बीच भी है, चिराई बीच भी है, कौन सा? चिराई, चिराई बीच है, परदेसी सिनेगांग है और विशाखापट्टनम अराकू घाटी है जो कि आप अभी ऊपर ये पढ़ रहे हैं, ठीक है। और रामकृष्ण बीच भी है, कहाँ पर? मेघमलाई में, ठीक है, रामकृष्णन बीच। और हम मंगलौर की अगर बात करें तो यहाँ पर तनिर्भवी बीच है और सुल्तान बैटरी है, ठीक है, पर्यटन स्थल है प्रसिद्ध। द्रोणवल्ली हरिका जिसने पद्मश्री जीता किस खेल से संबंधित हैं? बैडमिंटन से, तीरंदाजी से, शतरंज से या फिर क्रिकेट से? प्रश्न संख्या आठ का सही जवाब मिलेगा सी, चेस, शतरंज, ठीक है। बात करते हैं बैडमिंटन के बारे में तो इसके कुछ प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं जिनका नाम जैसे बी साई प्रणीत हो गए, बी साई प्रणीत हो गए, ठीक है, पीवी सिंधु हो गई और प्रणय राय हो गए, ठीक है, ये सब प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं।
बैडमिंटन से संबंधित। अगर हम क्रिकेट के प्रसिद्ध खिलाड़ियों के बारे में बात करें तो चेतेश्वर हो गए, चेतेश्वर पुजारा हो गए प्रसिद्ध, और रोहित शर्मा हो गए, अजिंक्य रहाणे हो गए, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कृपया लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि अधिक से अधिक लोग इस वीडियो को देख पाएँ। विश्व खाद्य कार्यक्रम डब्ल्यू एफ पी ए संयुक्त राष्ट्र की खाद्य सहायता शाखा है, इसका मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में, पेरिस में, रोम में या फिर न्यूयॉर्क में? प्रश्न संख्या नौ का सही जवाब सी, रोम। बात करते हैं विश्व खाद्य कार्यक्रम की डब्ल्यू एफ पी की, ठीक है, world food programme W F P. इसकी स्थापना जो हुई थी, डब्ल्यू एफ पी की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी। इसके महानिदेशक डेविड, डेविड वेस्ली हैं, ठीक है, वेस्ली। और इसका <clears throat> sorry, इसका हेडक्वार्टर जो है तो रोम में है, ठीक है। किसका? इसका हेडक्वार्टर रोम में है, जो कि यही पूछ रहा क्वेश्चन में। अगर हम विश्व बैंक की बात करें, विश्व बैंक के बारे में ही पूछ लिया जाता है तो उसको भी देख लेते हैं। वर्ल्ड बैंक, ठीक है, वर्ल्ड बैंक की अगर हम बात करें तो इसके इस समय महानिदेशक हैं डेविड मालपस, डेविड मालपस, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में हुई थी। अगला क्वेश्चन, उड़ान में यू का मतलब क्या है? यूनाइटेड, यूनिवर्सल, उड़े या फिर उमंग। प्रश्न संख्या दस, सही जवाब सी, उड़े, ठीक है, यू का मतलब उड़े से। अगला क्वेश्चन, एक मोल किसके बराबर होता है? तो एक मोल बराबर होता है six point zero two two into ten to the power twenty three के, ठीक है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा शब्द कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययन को संदर्भित करता है? साइनोलॉजी, क्राइनोलॉजी, कार्पोलॉजी या फिर क्रीमेटिस्टिक्सोलॉजी, ठीक है। तो इसमें जो इसका सही उत्तर होगा साइनोलॉजी होगा। साइनोलॉजी के द्वारा कुत्तों के वैज्ञानिक अध्ययन को संदर्भित किया जाता है। बात कर लेते हैं हम क्राइनोलॉजी की, तो इसमें मानव की खोपड़ी के बारे में अध्ययन किया जाता है और मानव की खोपड़ी के आकार का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। और कार्पोलॉजी की अगर हम बात करें तो इसमें फलों, फलों और बीजों के बारे में अध्ययन किया जाता है, फलों और बीजों के बारे में, ठीक है।
अगला क्वेश्चन, उस भौतिक विज्ञानी का नाम बताइए जिसे न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय दिया जाता है और 1932 में उसे नोबेल पुरस्कार मिला था। ठीक है, तो Max Planck, J S Fermi, Enrico Fermi या फिर जेम्स चैडविक। प्रश्न संख्या तेरह का सही जवाब डी, जेम्स चैडविक। ठीक है, अगर हम बात करें इसमें, देखिए इलेक्ट्रॉन की जो खोज की थी, इलेक्ट्रॉन की तो जे जे थॉम्सन ने की थी, जे जे थॉम्सन, ठीक है। और प्रोटॉन की जो खोज की थी, प्रोटॉन की, तो 1917 में गोल्डस्टीन ने की थी, ठीक है, गोल्डस्टीन ने। और मैक्स प्लैंक की खोज जो की थी, मैक्स प्लैंक की, इसकी, ठीक है, तो इन्होंने क्या दिया था, क्वांटम सिद्धांत दिया था, क्वांटम सिद्धांत दिया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ विजया बैंक और देना बैंक का समा सम्मेलन प्रभावी हुआ कब? एक अप्रैल 2018, एक जनवरी को, एक जून को या फिर एक अप्रैल को। इसमें ऑप्शन शो नहीं है, एक अप्रैल 2019 होना चाहिए, ठीक है, एक अप्रैल 2019 को इसका समामेलन हुआ, मतलब एक ही में ज्वाइन की गई है बैंक ऑफ बड़ौदा के साथ विजया बैंक का, ठीक है। अगला क्वेश्चन, दालचीनी मसाला यह मूल है किसका, किस देश का? मलेशिया का, अफगानिस्तान का, भूटान का या फिर श्रीलंका का? प्रश्न संख्या पंद्रह का सही जवाब डी, श्रीलंका। दालचीनी में मूल देश जो है तो भारत है, ठीक है, और म्यांमार हो गया और श्रीलंका हो गया, ये तीन देश हैं, इसमें श्रीलंका सही होगा, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा वीडियो को, ताकि अधिक से अधिक लोग जुड़ सकें, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को। तो चलिए यहीं पर क्लास को माइंड अप करते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।